अगवान बिर्सामुंडा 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 इस पैसे जो किसान यहां बैटे होंगे उनके मुबाइल पर मैसेज आ चुका होगा कि दो हजार रुपया आपके खाते में जमा हो गया है कोई कटकी मोदी हम्मत करके निकला है आदिव्यासी न्याय अभियान को ले करके दो करोड बहलाएं लखपती बनके रहने वाली देख ले भारत माता की भारत माता की भरती आबा भगवान बिर्चा मुंडा की जारखन के राजपाल सीपी राधा कर्ष्णन जी मुख्य मंत्री स्रिमान हैमन सोरेण जी केंद्र सरकार के मेरे सहयोगी मंत्री अरजुन भुंडा जी अनपुनना देवी जी हम सब के वरिष्ट मारदर्शक स्रिमान करिया मुंडा जी मेरे परम मित्र बाबुलाल मरांडी जी अन्य महानुभाव और जार्खन के मेरे प्रियव परिवार्जन आप सभी को जोहार आज का दिन सवभाग्य से भरा हुआ है मैं कुछ देर पहले ही भगवान बिर्शा मुंडा की जन्मस्तली उली हातु से लोटा हूँ उनके परिजरों से भी बड़ी सुख़द मुलाकात हुई है और उस पवित्र माटी को माथे पर चड़ाने का एक परम सवभाग्य मुझे मिला है मुझे पगमान बिर्शा मुंडा मेमोरियल पार्क और फिडम फाइटर मुजियम देखने का भी अवसर मिला है आजाजी के बार साथ दसकों में देश के सिर्फ सत्र प्रतिशत सेवंटीन वन सेवन सेवन सेवंटीन प्रतिशत ग्रामिन परिवारों तक नल से जल की सुख़दा थी बीस परसंट भी नहीं जल जीवन मिशन की बज़े से आज ये भी सत्तर प्रतिशत तक पहुँच रहा है और साथियों हम आप जानते हैं कि समाज में जिनको उस समय मिला था वो कौन थे ये शुरुवाती मलाई मिली वो लोग कौन थे ये सारे रसुखदार लोग हुआ करते थे जो सब्बंड लोग होते थे जिनकी सरकार में पहुँच होती थी पहचान होती थी वो सुविदाएं और व्यवस्ताएं आसानी से जुटाते थे और सरकार का भी मन दिमाग ऐसा था उनी को जादा देते थे लेकिन जो लोग समाज में पीछे रहे थे जो मुल सुविदाओं से बंचित थे उन पर ध्यान देने वाला भी कोई नहीं था वो असुविदाओं के बीच अपना जीवन काट रहे थे मोदी ने समाज कैसे बंचितों को अपनी प्रात्विक्ता बनाया क्योंकि वो लोग हैं जिनके बीच में जीया हूँ मैंने कभी ऐसे परिवारों की रोटी खाई है मैंने कभी समाज के आखरी व्यक्ति का नमक खाया है मैं आज बगवान बिलसा मुंडा की इस धर्ती पर वो कर्ज चुकाने आया हूँ मेरे परिवार जनो आम तोर पर सरकारों का रवया रहता है कि जो आसानी से आसिद हो जाए उस लक्ष को पहले प्राप्त करो लेकिन हमने दूसरी रणनीती पर काम किया मैं तो ग्यानियों को कहूंगा इसका अध्यान करें आपको याद होगा आजादी के इतने दसकों के बाद भी अठारा हजार गाउं ऐसे रह गए थे जहां बिजली नहीं पहुची थी अठारभी सताब्दी में जीने के लिए अंधेरे में जीने के लिए मजबूर थे उन्हें अंधेरे में जीने के लिए छोड़ दिया गया था क्योंकि वहां बिजली पहुचाने के लिए कई तरह की मुश्किलों का सामना कठिन था मैं मानता हूँ लेकिन कठिन था तभी तो करना होता है मक्षन पे लकिर तो हर कोई करता है अरे पत्थर पर भी तो लकिर करनी चाहिए और मैंने लाल के लिए से वादा किया था देश को कि मैं एक हजार दिन में अठारा हजार गावों तक बिजली पहुचाने का कठिन संकल्प मैंने सारवनेनी करुप से लिया था और आज मुझे सर जुका करके कहना है कि ये आपके सेवक ने उस काम को समय पर पूरा कर दिया था सांतियों हमारे देश में 110 से जादा जिले ऐसे थे जो विकास के हर पैरामिटर पर पिछडे हुए थे बहुत पीछे थे इन जीलों पर पुरानी सरकारों ने खपा लगा दिया ये तो पिछडे हैं और पहले की सरकारे बस उसकी पहचान कर लिए बेकार है पिछडे आगे कुछ नहीं हो सकता है और सरकार सोती रही इन जीलों में सिक्षा, स्वास्त, सुविदाएं दसकों से दयनी अस्तिती में थी और संयोग देखिए कि इनी पिछडे जीलों में देश की सबसे ज़्यादा मेरे आदिवासी परिवारों की जनसंख्या रहती थी जब अपसरों को पनिश्मेंट पोस्टिंग करनी होती थी तो इनी जीलों में बेच दिया जाता था ठका हुआ हारा हुआ नाकाम जो वेक्ती है उझी को कहते जाओ यार तुम उदर रहो तुमारा इदर काम नहीं है अब वो जाके क्या करेगा इन 110 से ज़्यादा जीलों को अपने हाल पर छोड़ कर भारत कभी विख्षित नहीं हो सकता था इसलिए बन्चीतों को वरियता के सिद्लान पर चलते हुए हमारी सरकार ने इन जीलों को एस्पिरेशनल डिस्ट्रीक आकांची जीलेों के रुपे गोशित किया हमने इन जीलों में सरकारों को विश्वात में लेकर के सबसे हुनहार अफसरों को नियूक्त करने पर जोड़ दिया जिन जीलों में हम सिक्षा, स्वात, सडक एते अनेक विश्वों पर सुनने से काम शुरू करके सफलता के नए सिखर पर पहुँच रहे है यहाँ जारखन में भी यह अपना खुंटी समेत ऐसे कई जीले उसुची में है अब आकांची जीला भियान की सफलता को आकांची ब्लॉक कारकम के जरिये इसका विस्तार किया जा रहा है मेरे परिवार जनों दसकों तक हमारे देश में सोशल जस्टीज सामाजिक न्याय और सेकुलरिजम न जाने रोज सुबह शाम इसके गीत तो बहुत गए बयान भाई जी बहुत होती रही सक्चा सेकुलरिजम तभी आता है जब देश के किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव की सारी संभावनाए खत्म हो जाए सामाजिक न्याय का भरोसा तब ही मिलता है जब सब को बरावरी से समान भावना से सरकारी योजनाओं का लाब मिले दुर्भाग्य से आज भी बहुत से राज्यों में कई गरीब है जिनके पास योजनाओं की परियापत जानकारी नहीं है कई ऐसे भी गरीब है जो योजनाओं का लाब लेने के लिए भाग दोड़ करने में सक्षम नहीं है आखिर कब तक हम उन्हें उनके हाल पर छोड़े रहेंगे इसी दर्द में से इसी पीड़ा में से इसी संवेदना में से ये एक सोच निर्मान हुई है और इसी सोच के साथ अब आज आज से विक्सीत भारत संक्यल पर यात्रा शुरू हो रही है ये यात्रा आज 15 नवेंबर भगवान विर्शा मुंडा की जन्वजेंती 15 नवंबर से शुरू करके अगले साल 26 जन्वरी को तक उसको चलाये जाएगा इस यात्रा में सरकार मिशन मूड में बेश के गाउं गाउं जाएगी हर गरीब हर वन्चित को सरकारी योजनाओं का जो हकदार है उसके हक के लिए उसको लाभारती बनाया जाएगा उसको इस योजना पहुंचे उसके ववस्ता की जाएगी और आपको याद होगा मैंने मिडिया के गुजमित्रों को मालूम नहीं रहता है 2018 में मैंने एक प्रयोग किया था केंद्र सरकार ने ऐसे ही एक ग्राम सरवाज अभियान चलाया था और मैंने भारत सरकार के एक हजार अपसरों को गाउं में बेजा था एर कंडिशन कमरों से निकाल करके एक हजार अपसर गाउं में जाकर के बैठे जए इस अभियान में भी हम साथ प्रमुख योजनाओं को लेकर हर गाउं तक गए थे मुझे भी स्वास है कि ग्राम स्वराज अभियान की तरही हमें विक्सित भारत संकल भियात्रा में भी हर गाउं जाकर के ऐसे हर हकदार को मिल करके इस योजना को सफल करने का प्रण लेकर के निकलना है और जब बगवान बिर्सा की धर्ती से निकलते हैं तो सफलता अवश्य मिलती है मैं वो दिन देख रहा हूँ जब हर गरीब के पास मुप्त राशन देने वाला राशन काड़ होगा जब हर गरीब के पास उजवला का गैस कनेक्शन होगा सब बागी का बिजली कनेक्शन होगा और नल से जल होगा मैं वो दिन देख रहा हूँ जब हर गरीब के पास पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाद देने अब आईश्मान काड़ होगा जब हर गरीब के पास उसका अपना पक्का गर होगा मैं वो दिन देख रहा हूँ जब हर किसान केंद्र सरकार की पेंशन योजना से जुड़ जाएगा जब हर मद्दूर पेंशन योजनाओं का लाभारती हो जाएगा जब हर पात्र नौजवान मुद्रा योजना का लाभ ले सकेगा और एक एंटर्प्रिनर बनने के दिसा में कदम रखेगा दिख्सिद भारत संकल्पी आत्रा एक तरह से देश के गरीबों को देश की माताओं बहनों को देश के नवजवानों को देश के किसानों को मोदी की गारंटी है और जब मोदी की गारंटी होती है न तो आप जानते हों गारंटी क्या होती है मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की भी गारंटी मेरे परिवार जनो विख्सीद भारत के संकल पगाएक प्रमुकादार है PM जनमन यानि PM जनजाती आदिवासी न्याए महा अभियान सामाजी न्याए जनरल जनरल बाते हुई मोदी हिम्मत करके निकला है आदिवासी न्याए अभियान को ले करके आज़ाजी के बाद कई दसोगव तक आदिवासी समाज को लगातार नजर अंदाज किया गया मैं अटल जी की सरकार थी जिसने आदिवासी समाज के लिए अलग मंत्राले बनाया अलग से बज़ेट बनाया हमारी सरकार के दवरान अब आदिवासी कल्यान का बज़ेट पहले के मुकाबले छे गुना तक बढ़ चुका है पीएम जन्मन योजना का नाम रखा है पीएम जन्मन पीएम जन्मन यानि पीएम जनजाती आदिवासी न्याय महा अभियान इसके तहट अब हमारी सरकार उन आदिवासी भाई बहनों तक पहुचेंगी जिन तक अभी नहीं पहुचा गया ये वो जन्मन जाती है समू है हमने कहतो दिया वो प्रिमिटीव ट्राइप्स है जिन में से जादातर अब भी जंगलों में रहने के लिए मद्धूर है मजबूर है उन्होंने रेल की देखने की बाद थोड़ा आवाज भी नहीं सुनी है देश के बाईस हजार से जादा गावों में रह रहे ऐसे पच्चतर जन्जातिया वो पच्चतर जन्जातिये समूदाय की प्रिमिटीव ट्राइप्स की पैचान हमारी सरकार ने की है जैसे पिछडों में भी अती पिछडे होते हैं वैसे ही ये आदिवाचियों में भी सबसे पीछे रह गए आदिवाचियों है देश में इनकी संख्या लाकों में है इन सबसे पिछडे आदिवाचियों को मूल सुविधाय भी नहीं मिली हैं आज आदि के पच्चतर साल के बाद भी नहीं मिली हैं इस आदिवाचि समाच के लोगों को कभी पक्का मकान नहीं मिला इनकी कई कई पीडिया में बच्चों ने स्कूल तक देखा नहीं हैं इस समाच के लोगों के काउशल विकास पर ध्यान नहीं दिया गया इसलिए अब इन जन जातियों तक भारत सरकार विशे सब भ्यान चल कर पहुंचने वाली है पहले की सरकारों ने आंकडों को जोडने का काम कर लिया जो नदिग है जो उपर पहुंच चुके उनी से काम करवा लेना लेकिन मुझे सिर्फ आंकडों को जोड करके नहीं बैठना है मुझे तो जीवन को जोडना है जिंदगीयों को जोडना है हर जिंदगी में जान बरनी है हर जिंदगी में नया जजबा बरना है इसी लश के साथ आज पी-एम जन जाति आदिवाति न्याए महा भियान यानि पी-एम जनमन हम जन्रगण मन तो गाते हैं आज मैं पीएम जन्मन के साथ इस महाभियान के शुरुवात को रही है इस महाभियान पर भारत सरकार 24,000 करोड पर खर्च करने जा रही है साथियों इस महाभियान के लिए मैं विशेश तोर पर आदर्णिय राश्प्रती द्रवपदी मुर्मुजी का आभार व्यक्त करना चाहता हमने अभी उनका वीडियो संदेज भी सुना है जब वो यहाँ जारखंड में राजपाल थी और उससे पहले जब ओडी सामे भी वो मंत्री के रुपे काम करती थी सामाजी कारकरता के रुपे काम करती थी तो ऐसे आखरी छोड पर रहने वाले आदिवासी समों को आगे नाले के लिए वो दिन रात प्रयास करती रहती थी राष्टपती बनने के बाद भी वो राष्टपती भवन में ऐसे समुहों को सम्मान के साथ बुलाती रही उनकी समझ्याओं को समझ करके उसके उपाय की चर्चा करती रही मुझे विश्वास है कि उन्होंने हमें जो मारदर्शन दिया है उन्होंने हमें जो प्रेणा दिये हैं उनकी इस प्रेणा से हम ये पी एम जन्मन पी एम जन्याती आदिवासिन्याए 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 महा भियान में जुरुर सफलोंगे मेरे परिवार जनो हमारी राश्प्रती इंद्रावपदी मुर्मुजी विमेन लेट डवलप्मेंट का भी प्रेरख प्रतीक है बीते वर्षों में जिस तरह भारत ने पुर्य दुनिया को नारी सक्ति के विकास का मार दिखाया है वह भूत्पुर्व है ये वर्ष माताओ, बैनों, बेटियों की सुभिदा, सुरक्षा, सम्मान, स्वास्त और स्वरोजगार के रहे हैं ये हमारे जारखन की बेटियां खेलकुद में जो नाम कमा रही है न सीना चौड़ा हो जाता है हमारी सरकार ने महिलाओं के जीवन के हर पड़ाओ को ध्यान में रखते हुए उनके लिए योजनाय बनाई बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ से बेटियों की जन संग्या बड़ी है और स्कूलों में छात्राओं के नामांकर में भी वृत्ति हुई है सरकारी स्कूलों में छात्राओं के लिए अलग साउचाले निर्मान से स्कूल छोड़ने की मजबूरी कम हुई है पीएम आवास योजना के तहट करोगर मालकिन बेहने बनी है बेहनों के नाम रजिस्टर हुआ है पहली बार उनके नाम पर कोई प्रापर्टी हुई है साइनी स्कूल डिफेंस अकेडमिकों बेटियों के एडिमिशन के लिए पहली बार खोल दिया गया है मुद्रा योजना के तहट लगवक सत्तर प्रतिशत बिना गरंटी के रून लेने वाली मेरे देश की महला है, मेरे बेटिया है महला स्वयम सहायता समों को भी आज सरकार से रिकॉर्ड आर्थिक मदद दी जा रही है और लगपति दीदी अभियान कुछ लोगों को मेरी बाते सुन करके चक्कर आजाते मेरा सपना है दो करोड महिलाओं को लखपती दीदी बना के रहूँगा स्वयम समय समय सायता समूच चलाने वाली दो करोड महिलाएं लखपती बनके रहने वाली देख ले आप कुछ महने पहले ही हमारी सरकार ने विदान सबारों लोग सबा में महिलाओं को आरक्षन देने वाला नारी शक्ती बन्दना भिन अदिनियम भी अपनाया है आज भाई दूज का पवित्र परव है देश की सभी बहनों को उनका ये भाई गारंटी देता है कि बहनों के विकास में आने वाली हर रुकावट को ये आपका भाई ऐसे ही दूर करता रहेगा आपका भाई आपकी मुसिवतों की मुक्ति के लिए जी जान से जुटा रहेगा नारी शक्ति का अमरत स्तंब विक्सीद भारत के निर्माण में अहम भूमिका निबाएगा मेरे परिवार दिनों केंद्र सरकार विक्सीद भारत की यात्रा में हर व्यक्ति के सामर्त का उप्योग करना के लिए प्रतिबद्ध है सरकार ने उन लोगों को आगे लाने का प्रयास किया है जो अपने पार्मपरिक कौसल के लिए जाने जाते है कुमार हो, लुहार हो, सुतार हो, सुनार हो, मालाखार हो, राजमिस्त्री हो, बढ़ाई हो अरे कपड़े धोने वाले हो, कपड़े सिलने वाले हो, जूते बनाने वाले हो ऐसे हमारे साती यह हमारे विश्व कर्मा साती इस योजना के तहट विश्व कर्मा सात्यों को आधुनिक ट्रेनिंग मिलेगी और ट्रेनिंग के दोरान उनको पैसा मिलेगा उनको अच्छे नए ओजार मिलेंगे नई टेकनोलोजी मिलेगी और इस पर तेरा हजार करोड रुपिये खर्च किये जाएगे मेरे परिवार जनो आध देश के किसानों को पि-म किसान सम्मान निदी की पंदर भी किस्त रिलीच की गई है अब देश के करोडों किसानों के खातों में बेजी गई एक कुल रकम दो लाग पच्छतर जार करोड रुपिये को पार कर गई है आप पैसे जो किसान यहां बैटे होंगे उनके मुबाइल पर मेसेज आ चुका होगा कि दो हजार रुपिया आपके खाते में जमा हो गया है कोई कटकी कंपनी ने कोई भी चोलिया नहीं डारे मोदी का सीधान आता रहता है आपके साथ यह वही किसान हैं जिनकी पहले कोई पूछ नहीं होती थी अब इन किसानों की चरोतों का ध्यान सरकार रख रही है यह हमारी सरकार है जिसलिए पसु पालकों और मचली पालकों को किसान क्रेडिट कार के सुविदा से जोड़ा है पशु धन के मुप्त टिका करन के हमारी सरकार ने 15,000 करोट पे खर्च किये करोणा के बाद आपको मुप्त टिका रखा 10,000 करोट खर्च किये गए आपके हर परिवार जनको बचाने की कोशिश की गई इतना ही नहीं अब 15,000 करोट उप्या खर्च करके मुप्त में पशू का टिका करण भी हो रहा है आप भी इसका फाइदा उठाईए मचली पालन को बढ़ावा देने के लिए अभी मैं यहां एक प्रदर्शनी लगी है एक एक डेड़ डेड लाग रुपी है वो मचली और उसमसे मोती बनाने का काम कर रहे है मच्स संपधा योजना के तहर आर्थिक मदद दी जा रही है आज देश में दस जार नए किसान उत्पाद संग एप्पियों बन रहे हैं इससे किसानों की लागत कम हुई है और बाजार तक पहुंच आसान हुई है हमारी सरकार के प्रयासों से इस मर्थ इंट्रेंडेशनल मिलेटियर मनाये जा रहा है मोटे अनाज को स्री अन्न की पहचान देकर विजेश के बाजारों तक पहुंचाने के लिए पूरी तैयारी हो रही है इसका भिलाब हमारे आदिवासी भाई बहनों को होगा साथ्यों सरकार के इन चोतर्फा प्रयासों से जार्खन जैसे राज्यों में नक्सली हिंसा में भी कमी आई है एक दो साल में जार्खन की स्थापना के पचीस साल पूरे होने जा रहे है ये जार्खन के लिए बहुत ही प्रेणादाई समय है इस माइल्स्टों पर जार्खन में पचीस योजनाओं के सेच्टुरिशन का लक्ष लेकर काम सुरू किया जा सकता है मैं जार्खन सरकार सो भी आगर करूंगा मैं जार्खन के सभी नेताओं से आगर करूंगा कि 25 साल का लक्ष ताय करके एक बहुत बड़ा भियान चला जाया इसले राज्य के विकास को नई गती मिलेगी और यहां के लोगों का जीवन भी और आसान बनेगा हमारी सरकार सिक्षा के विस्तार और युवाओं के अवसर देने के लिए प्रतिबद्ध है देश में आज आदूरी ग्राष्टिय शिक्षा नीती बनी है अब विद्यार्तियों को मात्रू भाषा में मेडिकल और एंजिनेरिंग की पढ़ाई का फिकत पर मिल रहा है बीते नव वर्षों में पूरे देश में 300 से अधिक उनिवर्सिटीज बनी है साड़े 5000 से अधिक नए कॉलेज बने है डिजिटल नीजिय अभियान्य युवाओं को नए अवसर दिये गाउं गाउं कॉमन सर्विस सेंटर्स में हजारों युवाओं को रोजगार मिला है एक लाग से अधिक स्टांट अप के साथ दुनिया गत्ती सर बड़े एकोसिस्टिम भारत में बना है आज राची में IIM Campus और IIT ISM दनबाद में नए होस्टेल का भी लोकारपन हुआ है साथिव अमरुत काल में चार अमरुस्तंब हमारी नाड़ी शक्ति हमारी युवाशक्ति हमारी कृशी शक्ति और हमारे गरीब अमध्यमवर की सामर्त सक्ति भारत को निस्चिद ही नई उचाई पर ले जाएंगे विक्सिद भारत बनाएंगे मैं इन परियोजनाओं के लिए राष्ट निर्मान के इस अभ्यानों के लिए एक बार फिर आप सब को निमंत्रन भी देता हूँ आप सब को बधाई भी देता हूँ मेरे साथ मैं कहूंगा बगवान बिर्सामुंडा आप कहिए अमर रहे अमर रहे दोनों हाथ उपर करके पूरी ताकत से बोलिए भगवान बिर्सामुंडा आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद कि सकत geliyor अई पयो कि सुट भी दोलिए पया खुटार भी देता हुunda को किसा एता हुन